और लगातार अब तफ्सीर साफ हो रही है पूरी पूरी तरह से राइपुर में बात लीड की थी बस्तर में जीत की तरह देख रही थी और जगदीश देवडा साब इस वक्त हमाई साथ जुड़े हूँ है उपमोख्य मंत्री भी है और लगातार एक्टिव भी आपको नज़र आए जगदीश देवडा साब और चूकि 29 के 29 की माला है तो उनके चेहरे पर भी खुशी है देवडा साब सबसे पहले बहुत सारी श सीट पर भारती जन्यता पार्टी को प्रचण बहुमत से भारती जन्यता पार्टी के सारे उम्मिद्वारों को चुनावत में जिताया है मैं सभी देव तुल कारी करताओं को भारती जन्यता पार्टी के सभी कारी करताओं को बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूं और यश बिल्कुल पूरी तरह से साफ हो गई है जगदीज जी मध्यप्रदेश में तो मिशन 29 पर आपने फटह पाली लेकिन अगर हम बाकी राज्जों के रिजल्ट पर अगर गौर कर ले वहां के तफसीर भी देख ले तो आशिरवाद देरे में जनता थोड़ी कंजूसी दिखा ग के रूप में इसका पित किया है यह सबसे ज़्यादा प्रसंता और खुशी की बात है और तो प्रजात अंतर में जनता जो निरने देती है उसको स्विकार करते हैं अब हाला के कॉंग्रेस मुक्त मध्यप्रदेश हो गया लेकिन जैसे कि अपढ़ना भी जिक्र कर रही है कि देश में थोड़ी सी स्थितियां अलग बदली खास तौर पर यूपी वगएरा में कहां आपको लगता है कि 400 पार का नेरेटिव आपके कारेकरता को थोड़ा आलस भरा कर गया देवडा साब यह राजनितीक परिश्चितिया है और प्रजातंत्र में जनता जो निरणे करती है उसको मुझे लगता है कि स्विकार करना चाहिए यह विशय है कि मंधन का विशय है यह हम करेंगे विचार करेंगे लेकिन इस समय देश में फिर NDA की पूर्ण बहुमत की सरकार बनी है मंत्री के रूप में मार्गदर्शन करेंगे उनके देत्रतों में काम करेंगे और हमारा देश विश्व गुरू के इस्थान पर स्टापीत होगा और 2047 में विक्सित राश्टों की शेड़ी में भारत नंबर एक पर आएगा यह जो संकल्प लिया है इस संकल्प को पूरा क करने में दरेंद्र रमोदी जी के महारगादर्शन में काम होगा और यह जगदी दी आप कॉंग्रस मुक्त वाध्यप्रदेश कार्दिया बीजे पी ने आप क्याठाब क क्या को ना कि और ने Alb. वो काम करेंगे सरकार के साथ रहे करके भारती जंता पार्टी के साथ अगर आए है तो उनका स्वागत है उनका अभी लंदन है और पार्टी के साथ मिल करके जंता की सिवा में वो लगेंगे जी जी आप तजुर्बेकार नेता हैं खास तोर पे तल्वारबाजी भी हमने आपकी देखी है लक्स चलाना भी हमने आपका देखा है हाला कि ये कॉंग्रेस का अपना मामला हो सकता है फिर भी मध्यप्रदेश और छतीजगर में एक तरह से कॉंग्रेस तो सायरन आपने सुन लिया होगा जानकारी आपको बता देते हैं रायकुर से बीज़ेपी के ब्रजमोहन अगरवाल मोहन भीया जीत गए और सवाल यहां भी दरसल जीत का था नहीं उनके सामने थे विकास उपाद्याए टीम राहुल के वो मेंबर भी माने जाते हैं विधाय का मौका भी उन्हें मिला और ब्रजमोहन अगरवाल ने जीत हासिल की कितने हैरत की बात है कि करीब दो दशक पहले यहीं ब्रजमोहन अगरवाल आज भाजपा के जो सब सब बड़े ब्रांड हैं उनके खिलाफ खड़े हुए थे और आज यहीं ब्रजमोहन अगरवाल जीत कर संबर्तया उनके कैबिनेट में नहीं कि अगवाई में संसद में बैठेंगे राकुर से बीजेपी के बिजमोहन अगरवाल जीप को साबित कर दिया आपने लके निविह बहुत उर्खया उन्होंने बटूरी और बड़ा ये काटे का मुकाबला लगातार चलता रहा बस्तर में आखिर कार कॉंग्रिस के कवासी लखमा हारे सामने कौन है सामने दरसल जो है अगर बतौर आदिवासी आप उसे देखेंगे तो कश्यप ऐसे नजर आएंगे बहुत सहज हैं सरल है लेकिन हिंदुत्व के मुद्दे पर राशवाद के मुद्दे पर सनातन के मुद्दे पर जिस तरह से उन्होंने उन्हें लाकों महेश कर्षप जिस तरह से महेश कर्षप ने उन्हें लाकों में काम किया है उनकी बहुत गहरी पैट मानी जाती है यही बजाए कवासी लखमा हार गए कवासी लखमा ने कहा भी था गया था दिली अपनी बेटे के लिए बहू लेने लेकिन यहां दुलन हमें पकड़ा दी गई लेकिन लगता है कि दुलन नहीं रिजेक्ट कर दिया महेश कश्चप जीत गए है बस्तर सीट से 36 गड़ के बस्तर में कवासी लखमा की यह खार हुई है और लगातार अब तफ्सीर साफ हो रही है पूरी पूरी तरह से राइपुर में बात लीड की थी बस्तर में जीत की तरह देख रही थी और जगदीश देवडा साब इस वक्त हमाई साथ जुड़े हुए है उपमोख्य मंत्री भी है और लगातार एक्टिव भी आपको नजर आए जगदीश देवडा साब और चुकि 29 के 29 की माला है तो उनके चहरे पर भी खुशी है सबसे पहले बहुत सारी शुपकामना है और आखिरकार 29 में से 29 जो आपका टार्गेट था वो लगभग पूरा होने जा रहा है आपका रियक्शन सर बहुत बहुत धन्यवाद आपको और मध्यपरदेश में 29 सीट पर भारती जनुटा पार्टी को प्रचट बहुमत से भारती जन्रता पार्टी के सारे उम्मिद्वारों को चुनावत में जिताया है मैं सभी देव तुल्य कारी करता हूँ को भारती जन्रता पार्टी के सभी कारी करता हूँ को बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूँ और यशश्वी प्रधान मंत्री जी का जो नेत्रत्व है और उनका मार्ग दर्शन है और उनको जो आशिरवाद दिया है देश की जन्ता ने या उसी का परिणाम है और मध्यप्रदेश में तो कांग्रेस बिलकुल पूरी तरह से साफ हो गई है जी जगदीश जी मध्यप्रदेश में तो मिशन 29 पर आपने फटह पाली लेकिन अगर हम बाकी राज्जों के रिजल्ट पर भी अगर गौर कर ले वहां के तफसीर भी देख ले तो आशिरवाद देरे में जन्ता थोड़ी कंजूसी दिखा गई है कुल मिला करके एंडिये की पुर्ण बहुमत की सरकार हमने बनाई ये देश की जन्ता ने प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी को फिर आशिरवाद दे करके तीसरी बार प्रधान मंत्री के रूप में इस्तापित किया है यह सबसे ज्यादा प्रसंता और खुशी की बात है और तो प्रजात अंत्र में जन्ता जो मिरने देती है उसको स्विकार करते है अब हालक के कॉंग्रेस मुक्त मध्यप्रदेश हो गया लेकिन जैसे कि अपढ़ना भी जिक्र कर रही है कि देश में थोड़ी सी स्थितियां आलक बदली खास तोर पर यूपी वगरा में कहां आपको लगता है कि चार सो पार का नेरेटिव आपके कारेकरता को थोड़ा आलस भरा कर गया देवड़ा साब यह राजनितीक परिस्टितिया है और प्रजातंत्र में जंता जो निरणे करती है उसको मुझे लगता है कि स्विकार करना चाहिए यह विशय है कि मंधन का विशय है यह हम करेंगे विचार करेंगे लेकिन इस समय देश में फिर एंडिय की पूर्ण बहुमत की सरकार बनी ह प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी फिर प्रधान मंत्री के रूप में मार्गदर्शन करेंगे उनके नेतरतों में काम करेंगे और हमारा देश विश्व गुरू के इस्थान पर इस्तापीत होगा और 2047 में विक्सित राश्टों की शेड़ी में भारत नंबर एक पर दिया बीजेपी ने कॉंग्रेस योग तो बीजेपी